अब अलग अलग काम के लिए अलग अलग ऐप नहीं, हर दुकानदार की बस एक ही app, big bliss. Big bliss चुनें, केवल 30 सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएँ, अपने कारोबार को बढ़ाएँ, मुनाफा कमाएँ, खुशियाँ कमाएँ। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार दोस्तों, आईएफएल सिक्योरिटीज़ में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे वीकली इक्विटी कमोडिटी करेंसी के आउटलुक पर और हम ये जानेंगे कि पिछला हफ्ता मार्केट का कैसा रहा और आने वाले हफ्ते के लिए इंपॉर्टेंट टेक्निकल लेवल्स, मार्केट का ट्रेंड कैसा रह सकता है। अब हम सबसे पहले बात करें तो इक्विटी मार्केट की, तो हमने देखा इक्विटी मार्केट में एक रेंज बाउंड मूवमेंट के साथ ट्रेड होता हुआ देखा गया। हालांकि मार्केट जो है थोड़ा सा नेगेटिव मोड पर क्लोज होते हुए देखी गई। डाउ जोन्स करीबन 1.90% की गिरावट के साथ 34,079 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। वहीं अगर हम सेंसेक्स और निफ्टी की बात करें तो वहाँ पर भी करीबन आधे परसेंट से ज़्यादा की गिरावट रही और सेंसेक्स करीबन सत्तावन हज़ार आठ सौ बत्तीस और निफ्टी करीबन सत्रह हज़ार दो सौ छिहत्तर के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। यहाँ पर अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट लेवल है निफ्टी में 16,800 और 16,400 का रहेगा। रेजिस्टेंस 17,600 से लेकर 17,850 का हो सकता है। पिछले हफ्ते अगर हम देखें तो रशिया और यूक्रेन के युद्ध को लेकर काफ़ी असमंजस की मार्केट रही, जिसकी वजह से हमने देखा मार्केट में लोअर लेवल से अगेन रिकवरी देखने को मिली। तो कहीं ना कहीं हमने देखा कि लोअर लेवल पर एक्यूमुलेशन मार्केट में होता हुआ दिखाई दिया। हमारा मानना है कि मार्केट ऐसे ही एक ट्रेंड में चलता हुआ दिखाई देगा और लोअर लेवल पर हम खरीदारी लौटते हुए देखेंगे। 16,800 एक महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा और रेजिस्टेंस जो है वो करीबन 17,600 के बीच रहेगा। हमें लगता है कि मार्केट जो है इस रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। हमारी सलाह है कि मार्केट में लोअर लेवल पर सपोर्ट लेवल के आसपास खरीदारी का ट्रेड निफ्टी में लिया जा सकता है। अब हम बात करें बुलियंस की, कमोडिटी की बात करें तो हमने देखा कि गोल्ड और सिल्वर एक पॉजिटिव टेरिटरी में क्लोज होते हुए देखे गए। अगेन हमने देखा गोल्ड के भाव करीबन 2% से ज़्यादा की तेज़ी के साथ 50,112 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। स्पॉट गोल्ड भी करीबन 2% से तेज़ी के साथ करीबन अट्ठारह सौ सत्तानवे के स्तर पर डॉलर के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। वहाँ अगर हम देखें तो जियोपॉलिटिकल टेंशन और इन्फ्लेशन की वजह से हमने गोल्ड में एक अच्छी खासी रिकवरी आते हुए देखी। अगले हफ्ते के लिए हमें लगता है गोल्ड में ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। गोल्ड में इंपॉर्टेंट सपोर्ट उनचास हज़ार छः सौ से लेकर उनचास हज़ार दो सौ, रेजिस्टेंस पचास हज़ार छः सौ से लेकर इक्यावन हज़ार दो सौ के बीच रहेगा। हमें लगता है गोल्ड के भावों में तेज़ी का ट्रेंड हो सकता है और गोल्ड अगले हफ्ते पचास हज़ार छः सौ से लेकर इक्यावन हज़ार तक के लेवल को छू सकता है। इंटरनेशनल मार्केट में 1925 डॉलर तक के लेवल गोल्ड में देखने को मिल सकते हैं।
अब हम बात करें सिल्वर की, तो सिल्वर के भावों में भी एक परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली। सिल्वर के भाव एमसीएक्स में तिरसठ हज़ार नौ सौ दो के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। वहीं इंटरनेशनल मार्केट में सिल्वर के भाव करीबन 23.89 डॉलर के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर भी ट्रेंड हमने पॉजिटिव आते हुए देखा। हमें लगता है सिल्वर के भावों में अगले हफ्ते भी ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। यहाँ पर महत्वपूर्ण सपोर्ट तिरसठ हज़ार से लेकर इकसठ हज़ार आठ सौ और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल चौंसठ हज़ार आठ सौ से लेकर छियासठ हज़ार के बीच हो सकता है। हमें लगता है कि अगले हफ्ते मार्केट में तेज़ी रहेगी। सिल्वर के भाव ऊपर में चौंसठ हज़ार आठ सौ से लेकर छियासठ हज़ार तक के लेवल को छू सकते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में पच्चीस डॉलर तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। गोल्ड और सिल्वर में ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड लिया जा सकता है। अब हम बात करते हैं बेस मेटल की। बेस मेटल में हालांकि हमने लोअर लेवल पर रिकवरी देखी, मगर हमने देखा कि नेट में गोल्ड, अ, बेस मेटल में एक नेगेटिव टेरिटरी के साथ ट्रेड होते हुए देखा गया। कॉपर के भाव करीबन हाफ परसेंट की गिरावट के साथ सात सौ तिरसठ पॉइंट पैंतालीस के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। हालांकि यहाँ पर हमने लोअर लेवल पर रिकवरी ज़रूर आते हुए देखी, मगर फाइनली मार्केट एक नेगेटिव टेरिटरी में क्लोज हुई। हालांकि बेस मेटल का जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड है वो पॉजिटिव है। हमारी रिकमेंडेशन है कि, अ, बेस मेटल में आप सपोर्ट लेवल के आसपास खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। कॉपर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 750 से लेकर 735, रेजिस्टेंस सात सौ पचासी से लेकर 805 का हो सकता है। हमें लगता है अगले हफ्ते कॉपर के भावों में अगेन हम तेज़ी लौटते हुए देखेंगे। सात सौ पचासी से लेकर सात सौ पचानवे तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। लोअर इन्वेंट्रीज की वजह से, इंडस्ट्रियल डिमांड की वजह से भावों को सपोर्ट मिल सकता है। जिंक की अगर बात करें तो जिंक भी करीबन दो पॉइंट छः नौ परसेंट की गिरावट के साथ दो सौ छियानवे पॉइंट पचपन के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। जिंक में महत्वपूर्ण सपोर्ट दो सौ इक्यानवे और दो सौ चौरासी रहेगा। रेजिस्टेंस 302 से लेकर 310 रहेगा। जिंक के भावों में एक्सपेक्टेड है कि भाव ऊपर की तरफ ट्रेड कर सकते हैं और ऊपर में करीबन 302 से लेकर 305 रुपये तक के लेवल जिंक में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर भी खरीदारी की सलाह रहेगी। वहीं अगर हम बात करें एल्युमिनियम की, जो कि वहाँ पर भी करीबन हमने अच्छी रिकवरी आते हुए देखी और करीबन दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी के साथ एल्युमिनियम के भाव दो सौ साठ पैंतीस के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। एल्युमिनियम में इंपॉर्टेंट सपोर्ट दो सौ तिरपन और दो सौ चवालीस, रेजिस्टेंस दो सौ छियासठ और दो सौ बहत्तर का रहेगा। एल्युमिनियम में जिस तरह की रिकवरी देखी है इंडस्ट्रियल डिमांड की वजह से, ईवीज की डिमांड की वजह से, हमें लगता है एल्युमिनियम के अंदर खरीदारी का ट्रेड लिया जा सकता है। ऊपर में भाव दो सौ छियासठ से लेकर 270 तक के लेवल को छू सकते हैं। एल्युमिनियम अगर हम बात करें निकल की, तो निकल में करीबन 2.45% की तेज़ी के साथ ट्रेड होता हुआ देखा गया और निकल के भाव 1800 के स्तर के ऊपर क्लोज होने में कामयाब रहे। निकल के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 1760 से लेकर 1720 और रेजिस्टेंस 1850 से लेकर 1890 का रहेगा। यहाँ पर हमारा मानना है कि निकल में भी खरीदारी का ट्रेड लिया जा सकता है। ऊपर में भाव 1850 से लेकर 1870 के बीच ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर खरीदारी की सलाह रहेगी अगले वीक के लिए।
अगर हम ओवरऑल देखें तो अगले वीक में बेस मेटल में लोअर लेवल पर खरीदारी की सलाह रहेगी। अब हम बात करें एनर्जी सेगमेंट की, तो यहाँ पर हमने ऑलमोस्ट मिला जुला रुख आते हुए देखा। क्रूड के भाव हालांकि मार्च कॉन्ट्रैक्ट में एक नेगेटिव टेरिटरी के साथ ट्रेड हुए, करीबन एक वन पॉइंट टू नाइन परसेंट की गिरावट के साथ 6730 के स्तर पर क्रूड के भाव बंद होते हुए देखे गए। हालांकि हमने यहाँ पर लोअर लेवल पर रिकवरी भी आते हुए देखी। करंटली अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो अभी भी ब्रेंट क्रूड के भाव 90 डॉलर के ऊपर सक्सेसफुली ट्रेड कर रहे हैं। जियोपॉलिटिकल टेंशन की वजह से भावों को आने वाले दिनों में सपोर्ट मिल सकता है और कहीं ना कहीं सप्लाई का क्रंच होने की वजह से भी भावों में तेजी का रुख देखने को मिल सकता है। ब्रॉडली हमारा मानना है कि क्रूड के भाव आने वाले दिनों में 100 डॉलर पर बैरल के स्तर को छू सकते हैं। अगले वीक के लिए एमसीएक्स क्रूड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 6600 और 6450 का रहेगा। रेजिस्टेंस 6950 से लेकर 7100 का रहेगा। हमें लगता है कि आने वाले हफ्ते में क्रूड के भाव ऊपर में 6950 से लेकर 7050 के स्तर को छू सकते हैं, तो यहाँ पर भी खरीदारी का ट्रेड लिया जा सकता है। अब हम बात करें नेचुरल गैस की, तो यहाँ पर अगेन हमने करीबन 14% से ज़्यादा की तेज़ी के साथ भाव 337.20 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। नेचुरल गैस में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 320 और 300, रेजिस्टेंस 355 से लेकर 370 का रहेगा। हमारा मानना है कि नेचुरल गैस में हायर लेवल पर बिकवाली का ट्रेड लिया जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से वेदर सिचुएशन बन रही है यूएस के अंदर, कनाडा के अंदर, अगेन हम समर सीजन की शुरुआत होते हुए देख रहे हैं, तो वहाँ पर डिमांड कम रह सकती है। हालांकि जियो पॉलिटिकल टेंशन की वजह से भावों में लोअर लेवल पर सपोर्ट देखने को मिल सकता है, मगर जिस तरीके से इन्वेंट्री बिल्डअप हो रही है, हमें लगता है कि भावों में अगेन हम एक दबाव आते हुए देखेंगे। तो यहाँ पर हमारी सेल की रिकमेंडेशन होगी। हमें लगता है नेचुरल गैस में बिकवाली के साथ ट्रेड ले सकते हैं और नीचे भाव करीबन 320 से लेकर 310 के स्तर को छू सकते हैं। अब हम बात करते हैं करेंसी सेगमेंट की। हमने देखा यूएसडी आईएनआर करीबन एक नेगेटिव टेरिटरी में क्लोज हुआ 0.90% की गिरावट के साथ। हमें लगता है कि भाव ऊपर करीबन 74.71 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। अब हम बात करें यहाँ पे सपोर्ट की, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट 74.50 का रहेगा, रेजिस्टेंस 74.75.30 का रहेगा। अगर हम सपोर्ट जोन की बात करें तो 74.50 से 74.20, रेजिस्टेंस जोन 75.30 से लेकर 75.70 का रहेगा। अगर हम यहाँ पर ट्रेडिंग रेंज की बात करें तो यहाँ पर भाव जो है 74.50 से लेकर 75.30 तक के लेवल के बीच मूव कर सकते हैं। हालांकि हमें लगता है कि यहाँ पर भावों में डेप्रिसिएशन देखने को मिल सकता है, तो लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड बना के चला जा सकता है। अब यूरो की बात करें तो यूरो के भाव करीबन 1% से ज़्यादा की, की गिरावट के साथ ट्रेड होते हुए देखे गए। यूरो आईएनआर में हमने 84.83 के लेवल आते हुए देखे। यूरो आईएनआर में हमें लगता है अगले हफ्ते भी भावों में कुछ नेगेटिव टेरिटरी के साथ ट्रेड हो सकता है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 84.20 से लेकर 83.40, रेजिस्टेंस 85.30 से लेकर 86 का रहेगा। यहाँ पर हमें मानना है कि यूरो आईएनआर में बिकवाली के साथ ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे टारगेट करीबन 84.20 से लेकर 84 तक देखने को मिल सकता है।
अब हम बात करते हैं agriculture कमोडिटी की। हमने देखा अगला जो पिछला हफ्ता था उसमें हमने एक पॉजिटिव टेरिटरी के साथ मार्केट ट्रेड होते हुए देखा और अगले हफ्ते के लिए भी हमारा मानना है कि भावों में तेज़ी का रुख रह सकता है। अगर हम ग्वार की बात करें तो ग्वार सीड के भाव 0.14% की तेज़ी के साथ 6338 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। ग्वार में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 6150, रेजिस्टेंस 6500 का रहेगा। यहाँ पे खरीदारी के साथ ट्रेड ले सकते हैं, ऊपर में भाव 6500 के लेवल को छू सकते हैं। अब हम बात करें कैस्टर सीड की। कैस्टर सीड हमने देखा पूरे हफ्ते एक आउट परफॉर्म रहा, करीबन साढ़े चार परसेंट की तेज़ी के साथ भाव सात हज़ार एक सौ चौदह के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 6800 का और रेजिस्टेंस 7400 का रहेगा। हमारा मानना है कैस्टर सीड में भाव ऊपर में 7400 के लेवल को छू सकते हैं। एक्सपोर्ट डिमांड और लोअर अराइवल एक्सपेक्टेशन की वजह से भावों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हमें लगता है अगले हफ्ते कैस्टर के भावों में अगेन हम तेज़ी का रुख आते हुए देखेंगे। अगर हम मसालों की बात करें तो टर्मरिक के अंदर भी हमने अच्छी खासी रिकवरी आते हुए देखी। टर्मरिक के भाव तीन परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी के साथ दस हज़ार दो सौ अठारह के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। लोअर एकरेज, लोअर अराइवल और अच्छी एक्सपोर्ट डिमांड की वजह से भावों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हमें लगता है टर्मरिक के भावों में अगले हफ्ते भी ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा और यहाँ पर टारगेट करीबन दस हज़ार पाँच सौ से लेकर दस हज़ार आठ सौ तक के लेवल टर्मरिक में देखने को मिल सकते हैं। हालांकि सभी मसालों के अंदर हमें लगता है ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा, तो यहाँ पर खरीदारी की सलाह रहेगी। तो ये था हमारा weekly outlook equity commodity currency पर। आशा करते हैं आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। अपने पोर्टफोलियो में आप हमारी रिकमेंडेशन को के अकॉर्डिंग अपने पोर्टफोलियो को डिज़ाइन कर सकते हैं। आशा करते हैं हाँ आप हमारी वीडियो को पसंद करेंगे। आज आप हमारा सब I F L security का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और इस तरह की वीडियोस आपके लिए हम हर हफ्ते लाते रहेंगे जो कि आपको ट्रेडिंग में हेल्पफुल करेंगी। आज ही अपना I F L कमोडिटी का अकाउंट एक्टिवेट करें और कमोडिटी करेंसी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करें। धन्यवाद।